नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल dream life पे। मैं आशा करता हूं कि आप सभी अच्छे होंगे। और आज की इस वीडियो का जो टॉपिक है वो आपको टाइटल और थंबनेल से पता चल गया होगा। तो हम बात करेंगे Serbia immigration के क्वेश्चन आंसर्स के बारे में, किस तरह से आपको वो इमिग्रेशन अटेंड करना होगा और किस टाइप के जो क्वेश्चन एंड आंसर्स होंगे तो वो सब हम आपको बताएंगे। तो इस वीडियो को आप बिना स्किप किए हुए अंत तक देखिए, जो आपको प्रॉपर इंफॉर्मेशन मिल सके। और ये वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक इम्पोर्टेंट अपडेट दे दूं कि मेरी पिछली वीडियो जो Serbia को लेके थी उसमें हमने बात की थी Azerbaijan को लेके कि Azerbaijan से एंट्री मिल रही है, बोर्डिंग पास मिल रहे हैं। लेकिन अभी जो लेटेस्ट अपडेट आ रही है, बहुत सारे जो मेरे भाई हैं उनके मुझे मैसेजेस आए हैं कि Azerbaijan से भी अभी काफी जो कम एंट्री मिल रही है Serbia के लिए। अभी वहां भी सौ में से आप बोल सकते हो कि पंद्रह, दस पंद्रह लोगों को ही वो इंटर करने दे रहे हैं। तो ये लेटेस्ट अपडेट थी। तो जो भी मेरा भाई Azerbaijan से इंटर करना चाहता है वो थोड़ा सर्च करके और अच्छे से सोच समझ के ही डिसीजन ले। तो अभी हम वापस अपने टॉपिक पे आते हैं और आपका ज्यादा समय ना लेते हुए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जब आप प्रोसेस शुरू करते हो अपना Serbia के लिए, तो सबसे पहले जो इम्पोर्टेंट पार्ट होता है वो आपकी डॉक्यूमेंटेशन होती है। Serbia immigration से आपको एंट्री मिलेगी या नहीं मिलेगी, ये सेवेंटी परसेंट तक जो आपके डॉक्यूमेंट्स पे ही डिपेंड करता है। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप अपनी जो डॉक्यूमेंटेशन है वो बहुत ही ध्यान से और अच्छे से करें, चाहे जे आप खुद करते हैं या किसी से करवाते हैं, लेकिन आपको काफी सारी जो बातें हैं उनका ध्यान रखना चाहिए डॉक्यूमेंटेशन करते समय, तो ये एकदम आपकी करेक्ट होनी चाहिए। तो उसके बाद जो आपकी Serbia के लिए जर्नी शुरू होती है वो Delhi एयरपोर्ट बोल सकते हैं आप, दुबई एयरपोर्ट या किसी और एयरपोर्ट से होती है। तो फॉर एग्जाम्पल हम ले लेते हैं कि आप Delhi एयरपोर्ट से इंटर कर रहे हो Serbia के लिए। तो जहां सबसे पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट टिप देना चाहूंगा, एयरपोर्ट से जाने से पहले आपको अपनी ड्रेसअप पे ध्यान देना है। आपको जो ड्रेस है वो बिल्कुल अच्छे से होके जाना है, अच्छे से एक टूरिस्ट की तरह कपड़े पहन के जाना है। मतलब कि आप टूरिस्ट लगने चाहिए, देखने में आप टूरिस्ट लगने चाहिए। कुछ इस तरह का आपको रिलैक्सिंग ड्रेस पहन के जाना है कि आप देखने से ही टूरिस्ट लगो कि आप घूमने जा रहे हो। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टिप है, तो इस बात का बिल्कुल ध्यान रखें कि जो ड्रेस आपका वो एक टूरिस्ट की तरह हो। और उसके बाद जिस दिन की भी आपकी टिकट होगी और जो भी आपका टाइम होगा, उस टाइम से आपको चार से पांच घंटे पहले वहां एयरपोर्ट पे इंटर करना होगा। तो जैसे ही आप इंटर होंगे उसके बाद आपका जो डॉक्यूमेंट, आपकी टिकट चेक होगी गेट पे ही। उसके बाद आप अंदर जाओगे और आप काउंटर ढूंढोगे जिस भी एयरलाइन का आपका टिकट होगा, और उसके बाद आपका जो लगेज है वो वहां डिपॉजिट होगा, वो आपको वहां जमा करना होगा। जो भी आपका लगेज और सामान होगा वो आप वहाँ जमा कर दोगे जिस भी एयरलाइन में आपकी टिकट होगी। और इसके बाद जो आपका नेक्स्ट स्टेप होगा वो होगा आपका इमिग्रेशन। फॉर एग्जाम्पल आप दिल्ली एयरपोर्ट पे हो तो आपका दिल्ली एयरपोर्ट पे Serbia के लिए इमिग्रेशन होगा। तो उसके बाद जैसे ही आप इमिग्रेशन काउंटर पे पहुंचोगे तो वहाँ जाके आपको जो अपना पासपोर्ट है वो इमिग्रेशन ऑफिसर को देना होता है और पासपोर्ट देने के साथ साथ आपको उसे ग्रीटिंग भी करना होता है। जैसे आप उसे विश कर सकते हो गुड मॉर्निंग, गुड इवनिंग, और कैसे भी अपनी लैंग्वेज में नमस्ते, सत श्री अकाल, जो भी आपको बोलना होता है वो आप बोलना चाहिए। और जो इमिग्रेशन पे आपके साथ सवाल जवाब होंगे वो बताने से पहले आपको मैं एक बात क्लियर कर दूं कि जे कि जे श्योर नहीं है कि एग्जैक्टली यही क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। ये डिपेंड करता है आपकी प्रोफाइल पे, आपके जो ट्रैवल हिस्ट्री है उस पे भी डिपेंड करता है। तो जो मोस्ट कॉमन जो सवाल होते हैं वो आपको मैं बता देता हूं। तो जहां एक इंपॉर्टेंट बात आती है कि जब आपसे वो सवाल पूछेंगे तो आपको जो आंसर करना है वो टू द पॉइंट देना है। मतलब कि आपको कोई भी आंसर ऐसे बढ़ा चढ़ा के नहीं देना, ज्यादा उसे एक्सप्लेन नहीं करना। तो आपका जो भी आंसर होगा वो टू द पॉइंट ही होना चाहिए। तो चलिए अभी हम आगे बढ़ते हैं सवाल की तरफ कि किस तरह का जो सवाल है वो आपसे पूछा जाएगा। तो जो दिल्ली एयरपोर्ट पे आपका इमिग्रेशन होगा वो हिंदी में हो सकता है, तो आप हिंदी में आंसर दे सकते हो। जो आपके सवाल होंगे वो हिंदी में हो सकते हैं। अगर आप इंग्लिश बोलते हो तो वो इंग्लिश में भी आपसे पूछ सकते हैं। तो सबसे पहले वो कुछ इस तरह से पूछेंगे आपको, आपका पासपोर्ट जब वो ले लेंगे तो वो आपसे पूछेंगे कि आप Serbia क्यों जा रहे हो। ये एक सिंपल क्वेश्चन होगा कि आप Serbia क्यों जा रहे हो। और उसके बाद आपको एकदम सिंपली उनको आंसर करना है कि मैं Serbia घूमने के लिए जा रहा हूँ। जब बोल सकते हो एज ए टूरिस्ट मैं Serbia में जा रहा हूं। तो इस तरह से आपको एकदम सिंपल आंसर उन्हें करना है। और उसके बाद अभी आपको मैं एक क्वेश्चन बताऊंगा जो एक बहुत ही कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है। और इस क्वेश्चन को सुनने से पहले आप इमेजिन कीजिए कि आप इमिग्रेशन ऑफिसर के बिल्कुल सामने खड़े हैं। इस तरह से कुछ इमेजिन करिए और आप ये क्वेश्चन सुनिए, आप देखिए कि आप कंफ्यूज होते हैं कि नहीं होते। आप एकदम सामने खड़े हैं इमिग्रेशन ऑफिसर के और वो आपको सवाल करता है कि आपका Serbia के लिए वीजा किधर है, शो मी योर वीजा। वो आपसे पूछता है कि अपना वीजा दिखाओ। तो अभी आप देखिए आप कंफ्यूज हुए कि नहीं हुए। और जो इस तरह का जो सवाल है वो आपसे इसलिए पूछेंगे कि क्या आपने जो फाइल अपनी खुद लगा रहे हो या किसी एजेंट के थ्रू लगा रहे हो और आपको कोई नॉलेज है Serbia कंट्री के बारे में कि नहीं, तो इसलिए वो इस तरह से आपको सवाल पूछेगा। तो आप इमेजिन कीजिए कि आपको क्या आंसर करना होगा उस टाइम जब आपको वो पूछेगा कि आपका वीजा किधर है, Serbia जा रहे हो तो वीजा किधर है। तो चलिए अभी मैं आपको आंसर बता देता हूं कि आपको कैसे आंसर करना है। जैसे ही आपको ये सवाल पूछा जाएगा कि आपका वीजा किधर है Serbia के लिए, तो आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना, एकदम नॉर्मली आपको रेडी होके जाना। ये बात दिमाग में रखनी है कि अगर इस तरह का कुछ सवाल होता है तो आपको उन्हें बताना है कि मैंने कि मैंने Serbia की एम्बेसी वेबसाइट पे देखा था कि जो Serbia के लिए वीजा है indian passport होल्डर्स के लिए उन्हें वीजा लेने की जरूरत नहीं है। और तीन सौ दिन में से 30 दिन के लिए मैं कभी भी Serbia में ट्रेवल कर सकता हूं विदाउट वीजा। जो वीजा ऑन अराइवल है indian passport holders के लिए तो मैं ये ट्रेवल कर सकता हूं। तो आप उसे इस तरह से आंसर करेंगे एकदम नॉर्मली, आपको कंफ्यूज नहीं होना। आपको मैंने बता दिया है कि वो आपको कंफ्यूज करने के लिए ही ये सवाल पूछेंगे। और मुझे उम्मीद है कि जहां तक आपको बिल्कुल समझ आ गई होगी कि किस तरह से आपको हैंडल करना है। और आगे मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बात बता दूं कि ये जो आंसर होगा ये इंडियंस के लिए होगा जिनके लिए ऑन अराइवल वीजा है। अगर आपकी कंट्री की कोई और कंट्री है जहां ऑन अराइवल वीजा नहीं है Serbia के लिए तो आप इस तरह से आंसर नहीं कर सकते, तो तब आपके पास वीजा होगा अगर आपकी कंट्री के लिए ऑन अराइवल वीजा नहीं है। तो इस बात का आप जरूर ध्यान रखें। तो कुछ इस तरह के जो सवाल होंगे वो आपको पूछे जाएंगे Delhi एयरपोर्ट से, जो भी आपका एंट्री एयरपोर्ट होगा तो कुछ इस तरह के जो सवाल हैं वो आपको पूछे जाएंगे। ये सवाल वो इसीलिए पूछते हैं कि वो चेक करते हैं कि क्या आप जेन्युइन हैं, आप सच में एज ए टूरिस्ट ही जा रहे हो, तो जो आपको कंफ्यूज करने के लिए इस तरह के सवाल पूछे जाते हैं। तो आपको एकदम कॉन्फिडेंट रहना है और आपको एकदम अच्छे से आंसर करना है। और अगर आपकी डॉक्यूमेंटेशन सही है और आपकी जो immigration में जो आपकी बात होती है वो एकदम सही जाती है तो मैं बोलूंगा कि आप 95% तक चांसेस हैं कि आपको जो बोर्डिंग पास है वो मिल जाएगा, आप, आपको जहां से एंट्री मिल जाएगी। तो उसके बाद जैसे ही आप जहां से फ्लाई करोगे, आप उसके बाद उतरोगे Serbia के एयरपोर्ट बेलग्रेड में आप उतरोगे Serbia एयरपोर्ट पे, और वहां उतरते ही जो आपका पहला पॉइंट होगा वो आपका immigration होगा। वहां जाके एक बार फिर से आपका immigration होगा Serbia के एयरपोर्ट पे। तो जहां मैं आपको एक बात कंफर्म कर दूं कि जहां जो आपका immigration होगा Serbia एयरपोर्ट पे वो इंग्लिश लैंग्वेज में होगा। तो मैं आपको एडवाइस दूंगा कि जब भी आप फ्लाई करो, जब भी आपको Serbia में जाना हो तो आप कोशिश करो कि थोड़ी बहुत जो अपनी इंग्लिश है वो थोड़ी सी इंप्रूव करो, थोड़ा सा इंग्लिश पे काम करो, ज्यादा नहीं लेकिन थोड़ा सा कि आप समझ पाओ वो क्या सवाल पूछ रहे हैं, आपको कैसे आंसर करना है। तो इस तरह की जो बातें हैं वो आपको ध्यान में रखनी चाहिए। तो उसके बाद जैसे ही आप Serbia में immigration काउंटर पे पहुंचोगे, वीजा ऑफिसर के सामने खड़े होंगे तो वो अगेन आपसे वो आपका पासपोर्ट लेंगे, वो आपका पासपोर्ट देखेंगे और जहां जो आपसे वो क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो एकदम आपकी प्रोफाइल पे डिपेंड होंगे, वो आपके रिलेटेड होंगे, आपकी ट्रेवल हिस्ट्री क्या है, आपने किसी और कंट्री में ट्रेवल किया हुआ है या नहीं, तो ये सब बातें इंक्लूडेड होती हैं। तो ये जो आपकी प्रोफाइल के अकॉर्डिंग ही सबको क्वेश्चन आते हैं और किस तरह से जो आपकी डॉक्यूमेंटेशन है तो उसके रिलेटेड ही ये सब क्वेश्चन होते हैं। तो जहां भी जो आपको सवाल पूछे जाएंगे, जो पहला सवाल होगा वो मोस्टली इसी तरह से होता है कि आप Serbia में क्यों जा रहे हैं, तो इंग्लिश में वो आपसे कुछ इस तरह से पूछेंगे, why do you want to visit in Serbia. तो ये क्वेश्चन वो डिफरेंट डिफरेंट तरीके से आपसे पूछ सकते हैं, जो उनका जो तरीका होगा पूछने का वो थोड़ा सा अलग हो सकता है। वो आपसे पूछ सकते हैं कि why you are visiting in Serbia and What is the purpose of visiting in Serbia. तो ये सभी सवालों का जो मतलब होगा वो सेम ही होगा। तो आपको एकदम सिंपली उन्हें आंसर करना है कि I am visiting only as a tourist. तो आपको उनको सिंपली आंसर करना है कि एज ए टूरिस्ट, कि मैं एज ए टूरिस्ट है जो वो मैं जा रहा हूँ Serbia में, घूमने के लिए जा रहा हूँ। तो उसके बाद वो आपसे कुछ इस तरह का सवाल भी पूछ सकते हैं कि क्या आपने पहले कभी किसी यूरोपियन कंट्री में ट्रेवल किया है। अगर आपके पासपोर्ट पे वो कुछ होगा ऐसा आपने ट्रेवल किया होगा या किसी भी और कंट्री में, तो वो आपसे पूछ सकते हैं वो सवाल उस कंट्री के रिलेटेड। जैसे आपने मान लो कि आपने यूरोप में पहले से ट्रेवल किया हुआ था, वो आपसे उस टाइम भी सवाल पूछ सकते हैं आपका पासपोर्ट देख के। Had you ever travel before in any European country, तो इसका मतलब सेम है कि आपने कभी किसी पहले यूरोपियन कंट्री में ट्रेवल किया हुआ है या नहीं। तो इसमें आपको एकदम सिंपली आंसर करना है कि येस और नो में। तो अगर आपने ट्रेवल किया हुआ है तो आप बोल सकते हैं कि येस हाँ मैंने किया हुआ है। अगर नहीं किया तो आप सिंपली नो बोल सकते हो। आपको ज्यादा एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है, बस टू द पॉइंट ही आंसर करना है। तो उसके बाद वो आपसे कुछ इस तरह का सवाल पूछ सकते हैं कि आप कितने दिन के लिए जो है Serbia में जा रहे हो, कितने दिन के लिए आप घूमने जा रहे हो Serbia में। तो इंग्लिश में वो कुछ इस तरह से आपसे सवाल पूछ सकते हैं, for how many days you gona live in Serbia. तो इसका मतलब सेम है कि आप कितने दिन के लिए Serbia में रहोगे या घूमने जाओगे। तो आपको सिंपली आंसर करना है, जो भी आपका जो प्लान होगा, जो ट्रेवल आइटनरी होगी उस पर मेंशन होगा आपने कितने दिन का प्लान किया हो, तो उतने दिन ही आपको बताने हैं। दस दिन है, पंद्रह दिन है, बीस दिन है, जितने दिन का भी प्लान है वही आपको बताना है। और ये आपको कंफर्म होना चाहिए कि आपका जो प्लान है वो ट्रेवल आइटनरी है वो कितने दिन की है। अगर आप किसी एजेंट से आप करवा रहे हो, अपनी जो फाइल अप्लाई कर रहे हो, तो आपको पता होना चाहिए, वो आपको जरूर बताएगा कि इतने दिन की आपकी जो ट्रेवल प्लान है, तो आपको सेम वही वहां बताना होता है। और इसके अलावा वो आपसे पूछ सकते हैं कि आप क्या करते हैं, लाइक क्या काम करते हैं, तो इस तरह के जो सवाल हैं वो पूछ सकते हैं। इंग्लिश में वो कुछ इस तरह से जो है वो आपको सवाल पूछ सकते हैं आपके बारे में, आपके काम के बारे में। What do you do for living and what do you do for in your back country, तो इस तरह के जो सवाल हैं वो आपसे पूछ सकते हैं। तो आप जो भी काम करते हो, जिस भी कंट्री में काम करते हो, तो आपको वही बताना है। अगर आप किसी कारपेंटर का काम करते हो, मैसन का काम करते हो, कोई भी आप काम करते हो, मैकेनिक का काम करते हो, तो वही आपको बताना है। अगर आप कोई प्रोफेशनल काम करते हो तो वो सेम आपको बताना है कि मैं ये काम करता हूँ। तो कुछ इसी तरह के जो सवाल होंगे वो बिल्कुल आपके रिलेटेड होंगे, आपके डॉक्यूमेंटेशन से, आपकी ट्रैवल हिस्ट्री से और आपके रिलेटेड ही जो क्वेश्चन होंगे। तो आपको एकदम प्रिपेयर होके जाना है। जब भी आप Serbia के लिए जा रहे हो तो आप पहले उसे प्रैक्टिस करो, अच्छे से नॉलेज लो, तो उसके बाद ही आपको जो है वो ट्राई करना चाहिए। अच्छे से अगर आपको पता होगा तो आपके जो चांसेस होंगे एंट्री के वो काफी बढ़ जाते हैं। और अगर आपके डॉक्यूमेंट सब सही हैं और आपका जो इमिग्रेशन है वो सही जाता है तो मैं बोलूं आपके 90% तक चांसेस हैं कि आपको एंट्री मिल जाएगी। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ 90%, क्योंकि अगर आपके डॉक्यूमेंट सही होंगे, आपका जो इमिग्रेशन है सही होगा तो आपको एंट्री मिल सकती है। 10% इसलिए नहीं मैं बोल रहा क्योंकि अभी जो काफी सारी जो जो मुश्किलें हैं वो आ रही हैं। Serbia entry बहुत मुश्किल से दे रहा है इंडियंस को, ऑन अराइवल वीजा को, तो वो काफी जो स्ट्रिक्टनेस कर रहा है इस चीज के लिए। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि आप पहले से अच्छे से तैयारी से जाओ और उसके बाद ही आप जो है Serbia के लिए ट्राई करो। और मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको जरूर हेल्प करेगी। ऐसी ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए आप मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। और अगर आपका कोई और सवाल होता है तो आप हमें वीडियो के नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं और हमें पर्सनली Instagram पे भी आप मैसेज कर सकते हैं। और अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर भी जरूर करें, जो हम और लोगों की भी हेल्प कर सकें। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। मिलते हैं किसी और वीडियो में नई इंफॉर्मेशन के साथ।